हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है हमारे इस YouTube channel open study area पर, जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे वो इंतज़ार की घड़ी अब समाप्त हो चुकी है। दोस्तों, यह जो सेट हम कराने जा रहे हैं वो सामान्य विज्ञान का सेट है, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो जो बीपीएससी के द्वारा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या पिछले एग्जाम में पूछे गए होंगे, इन सभी क्वेश्चनों को तैयार करके समेट करके मैंने एक ई बुक बनाया जो सामान्य विज्ञान का है। दोस्तों, करीब करीब समझ लीजिए कि इस पूरे ई बुक में लगभग सत्तर पेजेज आएंगे और उसी में से मैं कुछ पचास प्रश्नों को आप लोगों को पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आपको बीपीएससी के लेवल वाले क्वेश्चंस की तरीकाएँ पता चल जाए। दोस्तों, अगर आप मेरे वीडियो अपलोड होने के बाद, यानी कि जब ये सेशन शुरू हो रहा है आप देख रहे हैं, उसके करीब तीन घंटे तक, अगर तीन घंटे के अंदर आप इस बुक को लेना चाहते हैं तो आपको तीस रुपये पेमेंट के साथ ही उनहत्तर से सत्तर पेज फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का आपको प्रदान कर दिए जाएंगे। लेकिन तीन घंटे के बाद यदि आप इसका पेमेंट करके इस किताब को लेते हैं तो आपको पचास रुपये जो है इसके चार्जेस लगेंगे। तो तीस रुपये में इस ई बुक को आप मंगा सकते हैं। दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर जो स्क्रॉल हो रहा है उस पर आप सीधे पेमेंट करके हमारे इस ई बुक को प्राप्त कर सकते हैं। अब रहेगी क्वेश्चन कि इसमें क्वेश्चन में कितने दम है, आइए इसलिए आ करके दिखाते हैं, फिर आपको समझ में आ जाएगी इस सेट का ताकत। पहला प्रश्न है, एक कण समान चाल से चल रहा है लेकिन उसकी दिशा लगातार बदल रही है, कण का पथ कैसा होगा? देखिए, ये दिमाग का क्वेश्चन है। एक कण है जो मान लीजिए कि यहाँ से फेंका गया, फिर अपनी दिशा बदल कर ऐसे आई, फिर ऐसे दिशा बदल गई, फिर ऐसे, तो ये मान लीजिए कि गोल गोल घूमने लगेगा। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, वृत्तीय इसका सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों, आइए दूसरा नंबर क्वेश्चन आपके सामने, जबरदस्त सेट होगा। अब तक का जो open study area YouTube channel अपना ई बुक प्रदान किया, सबसे स्ट्रांग ई बुक जो है एग्जाम्स के ठीक पहले आपको प्रदान किए जा रहे हैं। हमारी पूरी टीम इसमें लगी थी, हमारी पूरी टीम ने मिल करके और सभी लोगों ने मिल करके इसको अपने दिमाग से और बीपीएससी के क्वेश्चनों को संग्रहित करके बनाया है। तो प्रश्न देखेंगे दूसरा, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही होती है। देखेंगे, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट क्या हो रही है। सही आंसर है कि इसका त्वरण के साथ नीचे जा रही है। एक समान यानी कि त्वरण के साथ, जब इस समान त्वरण के साथ नीचे की तरफ आ रही होगी तो वास्तविक भार में कमी हो जाएगा। दोस्तों, अब रहेगी बात कि इसको कौन कौन ले इस ई बुक को। याद रखिए, जिनका सामान्य विज्ञान का क्वेश्चन है, जो कोई भी अगर सामान्य विज्ञान है, ये ऐसा सोच लीजिएगा पीआरटी का एग्जाम दे रहे हैं, टीजीटी का दे रहे हैं, पीजीटी का दे रहे हैं, या फिर आप सीनियर जूनियर लेवल का भी एग्जाम्स दे रहे हैं, हर एक हर पूरे एग्जाम्स में सभी में जो सामान्य विज्ञान के क्वेश्चंस होंगे जो आपको इस पूरे सेट से अवश्य मिल जाएंगे। तो लीजिए अगला नंबर क्वेश्चन तीन नंबर आपको पढ़ा कर दिखाते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, किसी एक सामान्य वृत्तीय गति में, बता देना है किसी एक समान वृत्तीय गति में, अगर आंसर पता हो तो आप हमसे पहले कमेंट करते चलिएगा, किसी एक समान वृत्तीय गति में क्या होता है। देखेंगे सही बात है कि एक समान वृत्तीय में चाल और त्वरण दोनों ही परिवर्ती होते हैं। तो किसी एक समान वृत्तीय गति में चाल और त्वरण दोनों ही परिवर्ती होते हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा तीसरे नंबर का ऑप्शन। सॉरी एक मिनट फिर से देख लेते हैं। प्रश्न है अगला, तीसरा नंबर प्रश्न है कि किसी एक समान वृत्तीय गति में क्या होता है। तो किसी समान एक समान वृत्तीय गति में दोस्तों वेग और त्वरण दोनों ही नियत बना रहता है, इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बिल्कुल बीपीएससी लेवल का क्वेश्चन है इस पूरे ई बुक में। प्रश्न है दो वस्तुओं के बीच घर्षण का कारण क्या है। प्रश्न है आपके सामने कि दो वस्तुओं के बीच घर्षण का मुख्य कारण क्या है। चौथे का सही आंसर है उनके पृष्ठों पर अनियमितता। याद रखेंगे दो वस्तुओं के बीच यदि घर्षण हो रही है तो इसके पीछे मुख्य कारण है कि उनके पृष्ठों के बीच में अनियमितता जो है उसका मुख्य कारण है। पांचवा नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, जब लोलक घड़ी की लंबाई दोगुनी हो जाती है तब उसकी समयावधि अर्थात आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ता है। देख रहे हैं प्रश्न है कि जब लोलक घड़ी की लंबाई दोगुनी हो जाती है तब उसकी समयावधि पर क्या फर्क पड़ता है। पांचवे का ऑप्शन नंबर आदि समान, ये तो दोनों के दोनों नहीं है। आइए बढ़ते चलते हैं, पांचवे के आंसर तलाशते हैं। पांचवे के आंसर के रूप में ये दो जो ऑप्शंस दिए गए इसी में से सही है। सही आंसर पांचवे का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दोगुनी हो जाती है। एक बार फिर से प्रश्न को देख लीजिए, आंसर ध्यान दिए रखिएगा, दोगुनी हो जाती है प्रश्न नंबर पाँच था और प्रश्न कहता था कि जब लोलक घड़ी की लंबाई दोगुनी हो जाती है तब उसकी समयावधि भी क्या हो जाए, समयावधि अर्थात आवर्तकाल भी इसका दोगुनी हो जाती है। ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर हो गया था। आइए छठे नंबर प्रश्न को आपको पढ़ाकर दिखाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी राशि अदिश है। देख लीजिएगा, छठा नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि अदिश है। तो छठे नंबर का सही आंसर हो जाएगा कि देखिए आवेग जो है सदिश है, त्वरण भी सदिश है, बल भी सदिश है। अगर कोई इसमें अदिश है तो उसका नाम क्या है, कार्य जो है वो अदिश राशि है। लीजिए क्वेश्चन आपके सामने है सातवां नंबर कि किलोवाट मात्रक का उपयोग किसके मापन में होता है। प्रश्न है किलोवाट मात्रक का उपयोग किसके मापन में होता है। तो दिए गए जो ऑप्शंस हैं तो याद रखेंगे किलोवाट, यहाँ पर देखिए किलोवाट कह रहा है, किलोवाट घंटा कहता तो बात अलग हो जाती है, ठीक है। तो किलोवाट यहाँ पर किलोवाट घंटा कह दिया जाता है तो वह जो है विद्युत धारा के ऊष्मीय मान का आंसर हो जाता है, लेकिन किलोवाट यानी कि जो उसका शक्ति का आंसर हो जाएगा और वाट घंटा आ जाएगा तो ऊष्मीय मान की इसका सही आंसर हो जाएगा।
आठवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि किसी मनुष्य द्वारा पृथ्वी पर लगाया गया दाब महत्तम होगा यदि मनुष्य, देखिएगा पृथ्वी पर किसी मनुष्य द्वारा पृथ्वी पर लगाया गया दाब महत्तम कब होगा, किस कंडीशंस में मनुष्य द्वारा पृथ्वी पर लगाया गया दाब महत्तम होता है। सही आंसर है आठवां, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, जब वो एक पैर पर खड़ा रहेगा। क्योंकि इस बार पी आर टी में क्वेश्चंस मिला था जिसमें लिखा था किसी वस्तु पर अगर आप जो है धक्का लगाना चाहते हैं तो किस अवस्था में लगाएंगे, खड़े अवस्था में, बैठे अवस्था में, लेटे अवस्था में। ठीक दोस्तों, उसी प्रकार का ये क्वेश्चन है कि किसी मनुष्य द्वारा पृथ्वी पर लगाया गया महत्तम दाब सबसे अधिक कब होगा, एक पैर पर जब वो खड़ा होगा तब हो जाएगा। नौवां नंबर क्वेश्चन है, प्रिज्म से गुजरने पर प्रकाश का कौन सा रंग सबसे अधिक विचलित होता है। तो प्रिज्म से गुजरने के बाद गुजरने के बाद कौन सा रंग सबसे अधिक विचलित होगा, नौवे का ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। हर प्रकार की लेवल का हमने ध्यान रखा है, आप देख रहे हैं open study area YouTube channel. तो दोस्तों ये नौ दस क्वेश्चंस आओ थोड़ा सा और एक दो पढ़ा देते हैं। प्रश्न कहता है, तो दोस्तों अब ज़्यादा इसमें पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब पढ़ाने लगेंगे तो समय कटेगा। आप उस पी डी एफ को ले लीजिए और आसानी से पढ़ लीजिए सारे जो क्वेश्चंस हैं फिजिक्स का, केमिस्ट्री का और बायो का, आसानी से पढ़ लीजिए और सामान्य विज्ञान की चिंता आज से छोड़ ही दीजिए। ठीक है, उनहत्तर से सत्तर पेजेज हैं। आप तीन घंटे के अंदर अगर आप उसको डिमांड करते हैं दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर तो आपको तीस रुपये में प्रदान किए जाएंगे। तीन घंटे के बाद अगर आप पेमेंट करेंगे वीडियो के अपलोड होने के बाद, यानी कि जब से सेशन चल रहा है, तो याद रखिएगा तीन घंटे के बाद उसकी कीमत पचास रुपये हो जाएंगे। शुक्रिया, जय हिंद।